नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं abhinav singh. दोस्तों टेस्ट का टाइम हो चुका है, सब लोग रेडी हो जाइए फिर, और वीडियो को सब लोग लाइक कर देना और वीडियो आखिरी में ज़रूर बताना कि कितना क्वेश्चन आपका करेक्ट हुआ है। तो इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन हैं सारे कभी ना कभी पूछे गए हैं, तो सारे इंपॉर्टेंट हैं। और जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना। ये सातवां टेस्ट है अप्रैल महीने का, बाकी के नहीं देखे तो लिंक उसका मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग देख लेना। और प्लेलिस्ट में जाके देखोगे तो बहुत सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी, तो उसको वो देख लेना, काफ़ी हेल्प मिलेगा एग्ज़ाम के लिए। चलिए फिर टेस्ट स्टार्ट करते हैं। अब आज का पहला क्वेश्चन है, इंटरनेट पहली बार कहाँ प्रस्तावित हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा यूनाइटेड स्टेट, अमेरिका में पहली बार बनाया गया था इंटरनेट। अब नेक्स्ट, पावर पॉइंट में बनाई प्रस्तुति को स्क्रीन पर प्रदर्शित करने के लिए कौन सी कमांड प्रयोग की जाती है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पावर पॉइंट का है। पावर पॉइंट से संबंधित मैं देखता हूँ एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि प्रैक्टिकली लोग काम करते नहीं उस पर तो प्रॉब्लम होती है, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर, स्लाइड व्यू। जो स्लाइड व्यू होता है उसी से हम उसके स्लाइड को चला सकते हैं। मतलब लिखा हुआ है ना, प्रस्तुति को स्क्रीन पर प्रदर्शित करने के लिए, तो स्लाइड व्यू से करते हैं। अब नेक्स्ट, प्रत्येक स्लाइड का टाइम सेट करने के लिए कौन से कमांड प्रयोग की जाती है? ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत बार मैं देखा हूँ एग्जाम पूछे जाते हैं, तो यही सब क्वेश्चन हार्ड लगते हैं, मैं देखता हूँ आप सबको। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर, रिहर्स टाइमिंग। जो एक उसमें जो कमांड होती है रिहर्स टाइमिंग, तो उससे क्या होता है कि हम टाइम सेट कर सकते हैं कब हमको चलाना है स्लाइड को, उसकी टाइमिंग मतलब कितनी देर चलनी है उसको, रिहर्स टाइमिंग कितनी देर तक चलानी है, इस तरह से होता है ना टाइमिंग, तो वहाँ हम सेट कर सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान देने के बाद। अब नेक्स्ट, MS Excel में चार्ट बनाने के लिए कौन सा विकल्प सही है? ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वर्ड का तो मैंने सारा आपको एक वीडियो में बता ही दिया है कि कौन से किस मेनू में कौन सा ऑप्शन आता है, तो जिसमें जैसे वर्ड का है सेम वैसे एक्सेल का भी है, कुछ खास डिफरेंस नहीं है उसमें, मैं देखा हूँ। उसको जो पढ़ लेगा इसमें उसको ईजी हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी नंबर। इंसर्ट मेनू में चार्ट्स मिलता है आपको, इंसर्ट करना होता है चार्ट को, इसलिए वो इंसर्ट मेनू में मिलता है, तो इसका सही आंसर डी नंबर हो जाएगा। अब नेक्स्ट, कंट्रोल प्लस पी किसके लिए यूज़ की जाती है? काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है ये। इसका सही आंसर हो जाएगा पी मतलब प्रिंट। पेस्ट भी होता है लेकिन पेस्ट के लिए वी होता है, मतलब कंट्रोल प्लस वी यूज़ किया जाता है पेस्ट के लिए, कंट्रोल प्लस पी प्रिंट के लिए यूज़ किया जाता है। काफ़ी क्वेश्चन देखता हूँ मैं शॉर्टकट की पूछे जाते हैं। अब नेक्स्ट, एस एम टी पी का अर्थ है, काफ़ी सिंपल तो ये मैं कई बार डिस्कस भी कर चुका हूँ इसके बारे में, लेकिन ये एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, मैं देखा हूँ एस एम टी पी का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा simple mail transfer protocol, B number वाला। सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल ये क्या करता है, ईमेल को भेजने में मदद करता है। ईमेल का पार्ट है, ईमेल का प्रोटोकॉल है ये, तो बात बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट, याहू क्या है? ये भी सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन पूछा जाता है ये इसके बारे में। तो सर्च इंजन है, काफ़ी सिंपल है ये। अब नेक्स्ट, वॉकी टाकी से कम्युनिकेशन किस प्रकार होता है? ये भी क्वेश्चन मैं देखा हूँ ट्रिपल सी में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। मैं बताया भी हूँ आपको पहले इसके बारे में, जो पुराने स्टूडेंट उनको तो पता ही होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर वाला, एक तरफ से पूर्ण होने के पश्चात दूसरी तरफ से थोड़ा रुक कर बोलना। इसका सही आंसर यही होगा। वॉकी टाकी यही काम करता है। पहले क्या था, बहुत पहले जब नया नया फ़ोन नहीं था उस टाइम, तो वॉकी टाकी से ही यूज़ किया जाता था बात करने के लिए। लेकिन इसमें क्या था कि एक तरफ बोल लो, वहाँ पहुँच जाता था आवाज़, फिर उसके बाद सुनने के बाद फिर वहाँ से बोलना हो तो फिर इधर आता था, ऐसे होता है ये वॉकी टाकी। ये क्या है, हाफ डुप्लेक्स का एग्जाम्पल भी होता है, ये भी पूछा जाता है एग्जाम में, हाफ डुप्लेक्स। अब नेक्स्ट, ब्लूटूथ की अधिकतम कितने मीटर तक कनेक्ट हो सकता है? ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो इसका सही आंसर होगा 100 मीटर, अधिकतम 100 मीटर होता है। ध्यान देना ये बात। दो तो प्रकार के मतलब होते हैं ब्लूटूथ, एक होता है 10 मीटर कनेक्ट होता है, लेकिन एक होता है 100 मीटर, तो सौ, अधिकतम 100 मीटर ही होता है। अब नेक्स्ट, हार्ड डिस्क की गति किसमें मापी जाती है? ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही आंसर हो जाएगा आरपीएम में मापी जाती है, रिवोल्यूशन पर मिनट। इसका फुल फॉर्म भी पूछते हैं आरपीएम का, रिवोल्यूशन पर मिनट, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अब नेक्स्ट, माउस के मध्य की को हम किसी भी कार्य के लिए प्रयोग कर सकते हैं, ये ट्रू है या फॉल्स? तो ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि क्या बोल रहा है कि मध्य की हम किसी भी काम के लिए, तो बिल्कुल गलत है ये, उसका लिमिट होता है, स्क्रॉल के लिए होता है मध्य की, ऊपर नीचे करने के लिए। अब नेक्स्ट, इंट्रानेट एक प्राइवेट नेटवर्क है जो किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए उपलब्ध होता है, ये सही है गलत? बिल्कुल सही कह रहा है ये। इंटरनेट जो होता है प्राइवेट नेटवर्क है, बड़ी बड़ी जो कंपनियां हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन है, वो उसका पर्सनल नेटवर्क होता है ये, उसके लिए यूज़ किया जाता है ये, बिल्कुल सही बात है ये इंटरनेट। अब नेक्स्ट, डॉट वेब फाइल और dot mid file sound effect के दो पार्ट हैं जो प्रेजेंटेशन में ऐड करा सकते हैं, ये ट्रू है या फॉल्स?
तो बिल्कुल सही कह रहा है ये। पहली बात तो डॉट वेब और डॉट मिड एक आडियो फाइल होते हैं, ये आडियो हैं, साउंड इफेक्ट के दो पार्ट हैं, बिल्कुल सही बात है ये भी। और प्रेजेंटेशन में ऐड कर ही सकते हैं हम इसको, क्योंकि प्रेजेंटेशन में हम आडियो या फिर साउंड ऐड कर सकते हैं, वीडियो भी कर सकते हैं और आडियो भी कर सकते हैं, तो बिल्कुल सही है ये। अब नेक्स्ट, टेम्पलेट एक फाइल है जो रेडीमेड स्टाइल को शामिल करती है, जो कि अपने आपके प्रेजेंटेशन में प्रयोग हो सकती है। ये ट्रू है फॉल्स? मतलब प्रेजेंटेशन में ही इसको ऐड कर सकते हैं, प्रयोग में लाया जाता है, जो टेम्पलेट होता है रेडीमेड फाइल होता है, तो बिल्कुल सही बात है, ये ट्रू हो जाएगा। जो टेम्पलेट होता है रेडीमेड बना हुआ एक फाइल होता है, रेडीमेड स्टाइल, तो बिल्कुल सही बात है ये, और इसको प्रेजेंटेशन में ऐड कर ही सकते हैं। अब नेक्स्ट, यूज़र नेम तथा डोमेन नेम को एट द रेट द्वारा अलग किया जाता है, ये ट्रू है या फॉल्स? ये क्वेश्चन मैं देखा हूँ बहुत बार पूछे जाते हैं और सबको पता भी होना चाहिए ये, क्योंकि एक नंबर तो आपको ऐसे ही मिल जाएगा अगर ये क्वेश्चन मिल गया आपके एग्जाम में, तो मैं देखा हूँ बहुत पूछा जाता है ट्रिपल सी में, तो बिल्कुल सही है, ये भी ट्रू हो जाएगा। अब नेक्स्ट, इमोजी को इंटरप्रेटर भी कहते हैं, ये ट्रू है फॉल्स? तो ये हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि इमोजी तो अलग होता है, जो इमोजी बना होता है हम लोग यूज़ करते हैं, जो स्माइली इमोजी ये सब होता है ना, इंटरप्रेटर तो एक कन्वर्टर है, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट, जस्टिफाइड कमांड द्वारा टेक्स्ट का राइट अलाइनमेंट होता है, ये ट्रू है या फॉल्स? तो ये हो जाएगा फॉल्स। क्यों? क्योंकि जस्टिफाई करता क्या है, राइट अलाइनमेंट नहीं करता, जस्टिक कर देता, मतलब इधर उधर जो रहता है टेक्स्ट उसको एकदम सही कर देता है, उसको बोलते हैं जस्टिफाई। एक होता है राइट अलाइनमेंट, वो क्या करता है कि राइट साइड कर देता है, लेफ्ट अलाइनमेंट लेफ्ट साइड कर देता है, सेंटर अलाइनमेंट। अलाइनमेंट चार प्रकार के होती हैं, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कितने अलाइनमेंट होते हैं, तो चार होते हैं total, justify, centre, left, right, ये चार होते हैं। अब नेक्स्ट, एम एस पावर पॉइंट में हाइपरलिंक के द्वारा एक वेब पेज पर जा सकते हैं, ये ट्रू है या फॉल्स? बिल्कुल सही बात है ये, उसमें हाइपरलिंक यूज़ किया जाता है पावर पॉइंट में, और वेब पेज पर भी जा सकते हैं। अगर उस टाइम आप इंटरनेट से कनेक्ट हो तो उस पर क्लिक करोगे तो वेब पेज भी, भी जा सकते हो, अगर उसमें लिंकिंग किया गया किसी पेज का तो बिल्कुल सही है ये। अब नेक्स्ट, क्या हम इंटरनेट एक्सप्लोरर में डिफ़ॉल्ट सेटिंग रीसेट कर सकते हैं, ये ट्रू है या फॉल्स?
तो बिल्कुल सही बात है ये, मतलब उसमें जो भी डिफ़ॉल्ट सेटिंग है उसको हम चेंज भी कर सकते हैं। ये तो किसी भी इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है, एक वेब ब्राउज़र, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है, तो वो एक वेब ब्राउज़र है। कोई भी वेब ब्राउज़र हो, क्रोम हो, मोजिला हो, कोई भी हो, तो हम उसमें सेटिंग बिल्कुल चेंज कर सकते हैं। ये हो जाएगा ट्रू। अब नेक्स्ट, करेंसी भारत सरकार द्वारा जारी की जाती है, ये ट्रू है या फॉल्स? तो हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि जो करेंसी होती है वो आरबीआई द्वारा जारी किया जाता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा जारी किया जाता है क्या, करेंसी। और सिक्के जो होते हैं वो भारत सरकार द्वारा जारी किए जाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। मैं कई बार बताया हूँ आपको, सिक्के भारत सरकार जारी करता है और करेंसी आरबीआई जारी करता है, लेकिन एक रुपए की जो नोट होती है वो भी भारत सरकार द्वारा जारी किया जाता है। तो ये सारी जानकारी आपको पता होना चाहिए। ये बैंकिंग क्वेश्चन है तो एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। दोस्तों बस यहीं पे टेस्ट आप सभी का समाप्त होता है, और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपका ट्वेंटी में से कितना करेक्ट हुआ है, और वीडियो को सब लोग लाइक ज़रूर कर देना, और जो लोग नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर देना, ताकि जब मैं नेक्स्ट डे टेस्ट लूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और एग्ज़ाम के बारे में कुछ लोग पूछते हैं कि अप्रैल का एग्ज़ाम कब से शुरू होगा, तो देखो अभी तक कुछ कंफर्म तो है नहीं कब से शुरू होगा, उसका कोई नोटिफिकेशन आया नहीं। जैसे ही कोई अपडेट आता है मैं आपसे बता दूंगा। वैसे इतना जान लो कि सेकंड वीक से स्टार्ट होगा, अप्रैल के सेकंड वीक से स्टार्ट हो जाएगा एग्ज़ाम, ये तो पक्का है। तो जैसे भी कोई नोटिफिकेशन मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। और जो भी फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम यूज़ करते हो वहाँ पे मुझे ज़रूर फॉलो कर लेना, कांटेक्ट करना वहाँ से। मेरी वहाँ की आईडी है abhinav singh one seven seven, तो वहाँ से कांटेक्ट करके आप जब एग्ज़ाम दोगे तो क्वेश्चन भी मुझे वहीं से भेजना, और कोई सवाल हो तो वहीं से कर लिया करो। फिर दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।